नमस्कार दोस्तों मनोज साइबर कैफे पानिपत के यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है दोस्तों बच्चों के RTE के तहत ओनलाइन जो एडमिशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं फारम ओफलाइन भरे जाएंगे फारम कैसे बरना है ये फारम आप देख सकते हैं application form for admission under RTE act 2009 first class और primary class ठीक है primary class से first class तक जो admission हो रहे हैं ये फारम ओफलाइन भरा जाएगा ये फारम कैसे बरना है मैं आपको बताने वाला हूँ इससे पहले दोस्तों मैंने एक WhatsApp ग्रूप बनाया है तो जो सिर्फ बच्छों के एड्मिशन के लिए ही मैंने यापर किया है जो आर्टी के तयात और 134 के जो एड्मिशन होंगे उसके बारे में यहां पूरी जानकारी मैं यहां पर गूरूब में दे रहा हूं और आप यहां पे देख सकते हैं कि वीडियो मैंने यहां बना के प और इस फार्म को आपने भरके स्कूल में जमा कराना है तो यहां पर क्या है यह अप्लिकेशन फार्म आपका है और यहां पर आप देख सकते हैं अप्लिकेशन फार्म फॉर प्राइमरी टू फर्स्ट कलास ठीक है यहां पर बच्चे की फोटल लगेगी और इसके अलाव जो कि येर है 2022-23 के लिए फार्म आपका ठीक है और सबसे पहले एडमिसन नमबर है यह ओफिस यूज के लिए है रिलीजियन कास्ट यह आपको यहां पर फिल करनी है कैटेगरी क्या है और आप हिंदू है मुस्लिम है सीख है हिसाई है ठीक है और जहां पर आप आप एडमिसन है निचे की तरफ दिया गया है यहां पर आप देख सकते हैं नेम ओफ दै पूपिल इन फुल ब्लैंक ठीक है बच्चे का यहां पर नाम फर्स्ट नेम लास्ट नेम आपको डीटेल में यहां पर फिल करना है नेम ओफ द प्रपोस्ट पेरेंट्स टू बी एंटर इन्टर रिकोर्ड इट विल नोट भी चेंज लैटर इन बलोक लैटर ठीक है जो बच्चे का नाम है आपके डोकमेंट में है आपके पास तो आपको यहां पर उसको फिल करना है बच्चे की डेट और वर्थ यहां पर फिल करनी है यहां पर डेट आपको देख मैनुएल लिख रही आपको फिल करने है, फादर का पूरा नाम, मदर का पूरा नाम, आपको यहाँ पर फिल करना है, पिरेंट्स, Officeial Address और Complete Residential Address, आपको यहाँ पर फिल करना है, अधार नंबर, Senior, Serial नंबर, और Child, डाय राशनकार, पी-पी यहां पर देटेल भھरनी है आपका धारका नमबर अब्लिक family ॡ नमबर आपको यहां पर फिल कर देना है और इसके अलावा जो एन्व इनकम है यहां पर देख सकते है एन्वं इनकम यह आपको फिल करनी है फिल इनकम फिल शक्म ऑलाव जो 11 नंबर पर आपका name of the home town to the parents as pre-official record in their employment ठीक है जो आपका address है आपको यहाँ पर fill करना है office के हिसाब से यहाँ पर लिखा है name of the home town of the parents as per official record of their employment आपके employment के साब से आपका address क्या है वो आपको यहाँ पर fill करना है और residence address आपका उपर की तरफ option चला गया है यह option आपका अलग रहेगा यहाँ पर यह option आप देख सकते है parents official address with designation father and mother ठीक है तो यहाँ पर आपको fill करना है 6 नंबर में और आपका 11 नंबर में आपका hometown parents as per official record official record के साब से आपका address क्या है वो आपको यहाँ पर mention करना है mother tongue आपकी क्या है Hindi English जो भी आपको यहाँ फिल करनी है whether the fulfill belong SCST yes no आपको fill करना है यदि आप SCST से belong करते हैं और इसके लाव जो option है 14 whether the fulfill belong to the economic अगर आप EWS से belong करते हैं तो आपको यहाँ पर yes no करना है और उसके लिए आपको certificate भी आपको physical handicap है तो आपको यहाँ पर yes no का option देना है और उसका physical handicap यदि certificate बना हुआ है तो आप उसको जो है साथ में लगा सकते हैं और किसी दूसरे school में यदि बच्चा पढ़ रहा है तो उसकी detail आपको यहाँ पर fill करनी है body mark कोई है आपका तो यहाँ पर fill करे distance residence from school school से आपका घर कितनी दूर है आपको यहाँ पर kilometer के इसाफ से एंटर करना है एक kilometer के अंदर में जो है यहाँ पर apply कर सकते है minimum आपका एक kilometer है तो आप apply कर सकते है declaration में आपको यहाँ पर अपने sign वगएरा करने है नाम वगएरा लिखना है date लिखनी है और signature of the appearance यहाँ पर लिखा हुआ है guardian signature ठीक है यह signature करने है इसके बाद जो है यह form का एक हिस्सा दुबारा से attach कर दिया गया है ठीक है और यह normal sub form है दोस्तों आपको fill करना है यह सबी जो है form fill करने के बाद जो सारे document आपके income certificate, family id, residence proof, अधार card, बच्चे का mother का और father का तीनों के अधार card होगे और आपका domicile है यदि आप SCST से बिलोंग करते ही WS से बिलोंग करते हैं जिस category में आप form बर रहे हो आपको जो है category certificate आपको जो है देना होगा ठीक है और इसके लाब कोई भी help चीए दोस्तों आप वीडियो में comment करें वीडियो के description में मैंने group का link दे रखा वहाँ से आप मेरा whatsapp group join कर सकते हैं और यदी group आपको ज्यादा full मिलेगा तो मैं उसमें एक नया group का जो है link डाल दूँगा वहाँ से जो है उसको नए group को join कर सकते हैं इस तरह की सभी जानकारी के लिए दोस्तों मेरे youtube channel को subscribe करें धन्य करें आवाँ